Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं weekly current affairs को। तो weekly current affairs में हम 10 जून से 16 जून 2024 तक के मोस्ट important current affairs के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो आप इस पूरे लेक्चर को लास्ट तक जरूर देखिएगा और लास्ट में आप अपना स्कोर भी बताइएगा कि आपका स्कोर कितना रहा। पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, यूनाइटेड नेशन ने किस देश को ब्लैक लिस्ट कर दिया है? आंसर हो जाएगा इजराइल। तो यूनाइटेड नेशन के द्वारा अभी हाल ही में इजराइल देश को ब्लैक लिस्ट कर दिया गया है। क्यों किया है यूनाइटेड नेशन ने इजराइल को ब्लैक लिस्ट? तो गाजा में हमलों के बीच इजराइल पर जो मानवाधिकार के उल्लंघन के आरोप लग रहे हैं उसको देखते हुए यूनाइटेड नेशन ने इजराइल को अभी हाल ही में ब्लैक लिस्ट कर दिया है। इसके अलावा हमास को भी ब्लैक लिस्ट में जोड़ा गया है यूनाइटेड नेशन को। इससे पहले यूनाइटेड नेशन के द्वारा रूस, Afghanistan, Iraq, Myanmar, Syria, Yemen, Somalia, ISIS और अलकायदा को भी ब्लैक लिस्ट किया गया था। इजराइल की बात करें, एशिया महाद्वीप में है, राजधानी है जेरूसलम, राष्ट्रपति हैं इसहाक हर्जोग, प्रधानमंत्री हैं बेंजामिन नेतन्याहू। दोस्तों, जब इजराइल और हमास के बीच में युद्ध शुरू हुआ था तो उस समय भारतीयों को वापस लाने के लिए भारत के द्वारा ऑपरेशन अजय शुरू किया गया था। पीएनबी मेटलाइफ इंडिया के एमडी और सीईओ कौन बने हैं? समीर बंसल। तो Punjab National Bank MetLife India के एमडी और सीईओ समीर बंसल बने हैं। पंजाब नेशनल बैंक की बात करें तो इसके संस्थापक हैं दयाल सिंह मजीठिया और लाला लाजपत राय। मुख्यालय इसका दिल्ली में है। इसके गैर कार्यकारी अध्यक्ष हैं केजी अनंत कृष्णन, एमडी और सीईओ हैं अतुल कुमार गोयल। तीरंदाजी एशिया कप 2024 के स्टेज थ्री में भारत ने कितने मेडल जीते हैं? तो भारत ने पांच मेडल जीते हैं। दोस्तों, पांच मेडल में से एक गोल्ड है, दो सिल्वर हैं और दो ब्रॉन्ज मेडल हैं। गोल्ड मेडल किसने जीता है इस बात को जरूर आप याद रखिएगा, कुमुद सैनी ने। तो इन्होंने महिला कंपाउंड व्यक्तिगत स्पर्धा में गोल्ड मेडल हासिल किया है। E Y world entrepreneur of the year award 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? बेल्लायन सुबैया को। बेल्लायन सुबैया यह पुरस्कार प्राप्त करने वाले चौथे भारतीय हैं। इससे पहले नारायण मूर्ति, उदय कोटक और किरण मजूमदार को यह पुरस्कार मिल चुका है। और वेलायन सुबैया के बारे में आपको याद रखना है कि यह एक भारतीय उद्यमी है। भारत और कौन सा देश मिलकर तृष्णा मिशन लॉन्च करेगा? आंसर हो जाएगा फ्रांस। तो भारत और फ्रांस मिलकर के तृष्णा मिशन लॉन्च करेंगे। तो इसमें भारत की स्पेस एजेंसी इसरो और फ्रेंच की French National Centre for Space Studies, इसके द्वारा ये तृष्णा मिशन लॉन्च किया जाएगा, जिसका उद्देश्य होगा पृथ्वी के तापमान की निगरानी करना।
अगला क्वेश्चन है, रामोजी राव का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो वह एक मीडिया उद्यमी, फिल्म निर्माता और व्यवसायी थे। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो रामोजी राव का अभी हाल ही में निधन हो गया है। उन्हें 2016 में पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया था। दुनिया का सबसे लंबा पैदल सस्पेंशन ब्रिज किस देश में खोला गया है? आंसर हो जाएगा हंगरी में। तो हंगरी में अभी हाल ही में दुनिया का सबसे लंबा पैदल सस्पेंशन ब्रिज खोला गया है, जिसकी लंबाई है 800 मीटर और चौड़ाई है 1.2 मीटर। दोस्तों, अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में जीतने वाली सबसे कम आयु की आदिवासी महिला कौन बनी है? तो उनका नाम है प्रियंका जारकीहोली। तो कर्नाटक की चिक्कोडी लोकसभा सीट से जीतकर आई हैं प्रियंका जारकीहोली और वह लोकसभा में जीतने वाली सबसे कम उम्र की आदिवासी महिला हैं। उनका संबंध कांग्रेस पार्टी से है और उनकी 4 जून 2024 को उम्र थी 27 साल 1 महीने और 18 दिन। बर्ड फ्लू वायरस के कारण पहली बार किसी व्यक्ति की मौत किस देश में हुई है? आंसर हो जाएगा मैक्सिको में। तो दोस्तों, अभी हाल ही में डब्ल्यू एच ओ के द्वारा यह बताया गया है कि बर्ड फ्लू के कारण पहली इंसानी मौत मैक्सिको में हुई है। तो यह जो मौत हुई है ये एच फाइव एन टू वायरस के कारण हुई है, जो कि बर्ड फ्लू का एक वायरस है, यानी इसी के कारण बर्ड फ्लू होता है। लगातार तीसरी बार भारत के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? नरेंद्र मोदी जी। तो लगातार तीसरी बार भारत के प्राइम मिनिस्टर बनने वाले दूसरे व्यक्ति हैं कौन? प्राइम मिनिस्टर मोदी जी। इससे पहले लगातार तीन बार प्रधानमंत्री बने थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी किस लोकसभा सीट से चुनकर आए हैं? तो वो वाराणसी लोकसभा सीट से चुनकर आए हुए हैं। पहली बार प्राइम मिनिस्टर मोदी 2014 में, दूसरी बार 2019 में और अब तीसरी बार 2024 में प्राइम मिनिस्टर बने हैं भारत के। उन्होंने अक्टूबर 2001 से मई 2014 तक गुजरात के मुख्यमंत्री के रूप में भी काम किया हुआ है और वह गुजरात में सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहने वाले भी व्यक्ति हैं। और आज़ादी के बाद पैदा होने वाले पहले प्रधानमंत्री कौन है? पीएम नरेंद्र मोदी। पीएम नरेंद्र मोदी भारत के चौदहवें प्रधानमंत्री हैं। हाल ही में किस यूरोपीय देश की संसद को भंग कर दिया गया है? आंसर हो जाएगा फ्रांस। तो फ्रांस की संसद को अभी हाल ही में भंग कर दिया गया है क्योंकि आने वाले समय में वहां पर चुनाव होने वाले हैं, तो उससे पहले फ्रांस की संसद को वहां के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन ने भंग कर दिया है। फ्रांस की बात करें तो फ्रांस की कैपिटल है पेरिस, राष्ट्रपति हैं इमैनुअल मैक्रोन, प्रधानमंत्री हैं गैब्रियल अटल, करेंसी है यहाँ की यूरो। भारत और फ्रांस के बीच कुछ युद्ध अभ्यास होते हैं जैसे शक्ति अभ्यास, वरुण अभ्यास और गरुड़ अभ्यास।
अल्टीमेट फाइटिंग चैंपियनशिप में फाइट जीतने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? तो उनका नाम है पूजा तोमर। तो उत्तर प्रदेश की रहने वाली हैं पूजा तोमर, तो वो अल्टीमेट फाइटिंग चैंपियनशिप में फाइट जीतने वाली पहली भारतीय बन गई हैं। इस बात को आप याद रखिएगा। उनका संबंध उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर से है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसके द्वारा प्रेरणा स्थल डेवलप किया जा रहा है? आंसर हो जाएगा लोकसभा सचिवालय के द्वारा। तो संसद भवन परिसर में लोकसभा सचिवालय के द्वारा प्रेरणा स्थल डेवलप किया जा रहा है, यानी कि लोकसभा के परिसर में एक प्रेरणा स्थल बनाया जा रहा है जहां पर देश के महान नेता और स्वतंत्रता सेनानियों की प्रतिमा स्थापित की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनसीएलटी ने एयर इंडिया और किसके विलय को अभी हाल ही में मंजूरी दी है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनसीएलटी ने एयर इंडिया और किसके विलय को अभी हाल ही में मंजूरी दी है? आंसर हो जाएगा विस्तारा। तो अभी हाल ही में राष्ट्रीय कंपनी कानून न्यायाधिकरण यानी एनसीएलटी के द्वारा एयर इंडिया और विस्तारा के विलय को मंजूरी दे दी है। इसकी घोषणा नवंबर 2022 में की गई थी और अब फाइनली इसके विलय की घोषणा एनसीएलटी के द्वारा की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में उपभोक्ताओं ने दूध और दूध से बने प्रोडक्ट पर सबसे अधिक खर्च किया है? आंसर हो जाएगा इसका हरियाणा। तो अभी हाल ही में घरेलू उपभोग व्यय सर्वेक्षण 2022-23 को जारी किया गया है और इसको किस मंत्रालय के द्वारा जारी किया जाता है? सर्वेक्षण सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के द्वारा। तो इसमें यह बताया गया है कि ग्रामीण क्षेत्र की अगर हम बात करें तो हरियाणा ऐसा राज्य है जहां पर सबसे अधिक दूध और दूध से बने प्रोडक्ट पर खर्च किया गया है, यानी कि हरियाणा राज्य में जितना भी खर्च किया गया है लोगों के द्वारा उसमें से 41.7% दूध और दूध से बने प्रोडक्ट पर खर्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोटो जीपी भारत के 2025 संस्करण का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश में। तो मोटो जीपी इंडिया का आयोजन 2025 से 2029 तक गौतम बुद्ध नगर के ग्रेटर नोएडा के बुद्ध सर्किट में किया जाएगा। Best conduct of business regulator पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ है? आंसर हो जाएगा सेबी को। तो सेबी को अभी हाल ही में best conduct of business regulator पुरस्कार से अभी हाल ही में सम्मानित किया गया है। तो एशियन बैंकर के द्वारा यह पुरस्कार दिया गया है, इस पॉइंट को आप याद रखिएगा। सेबी को बोला जाता है security exchange board of India. इसका गठन 12 अप्रैल 1988 को किया गया था। इसको वैधानिक दर्जा 30 जनवरी उन्नीस सौ बानबे को प्राप्त हुआ था। मुख्यालय इसका मुंबई में है। इसके अध्यक्ष हैं माधवी पुरी बुच और यह भारत में प्रतिभूति और कमोडिटी बाजार के लिए एक नियामक निकाय के रूप में काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के एग्जिम बैंक ने अपना प्रतिनिधि कार्यालय कहाँ खोला है?
आंसर हो जाएगा नैरोबी में। तो केन्या की राजधानी नैरोबी में भारत के एग्जिम बैंक ने अभी अपना एक प्रतिनिधि कार्यालय खोला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेइल ब्रॉन नेकर कप 2024 एटीपी चैलेंजर टेनिस प्रतियोगिता का पुरुष युगल का खिताब किसने जीता है? आंसर हो जाएगा सुमित नागल ने। तो भारतीय पुरुष टेनिस खिलाड़ी हैं सुमित नागल। तो उन्होंने जर्मनी में आयोजित किए गए हेइल ब्रॉन नेकर कप 2024 में पुरुष एकल का खिताब अपने नाम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रेंच ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? आंसर हो जाएगा कार्लोस अलकराज ने। तो स्पेन के कार्लोस अलकराज ने फ्रेंच ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब जीता है और पहली बार कार्लोस अलकराज ने फ्रेंच ओपन का खिताब अपने नाम किया है। महिला एकल का खिताब किसने जीता है? पोलैंड की इगा स्विटेक ने। इससे पहले उन्होंने 2020, 2022, 2023 में भी फ्रेंच ओपन का खिताब जीता था। फ्रेंच ओपन की शुरुआत कब हुई थी? अठारह सौ इक्यानबे से। और इसका आधिकारिक नाम क्या है? रोलैंड गारोस। और यह एक क्ले कोर्ट पर खेला जाता है, यानी लाल बजरी पर खेला जाता है। नीति आयोग के निदेशक कौन नियुक्त किए गए हैं? तो आशीष कुमार दास अभी हाल ही में नीति आयोग के निदेशक नियुक्त किए गए हैं। नीति आयोग के बारे में अगर हम बात करें तो नीति का फुल फॉर्म होता है national institution for transforming India और यह भारत का एक थिंक टैंक है। इसका गठन 1 जनवरी 2015 को हुआ था। पीएम मोदी इसके अध्यक्ष हैं, सुमन बेरी उपाध्यक्ष, वीवीआर सुब्रमण्यम इसके सीईओ और नीति आयोग के द्वारा भारत नवाचार सूचकांक को जारी किया जाता है। सुहेलवा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य का पांचवा टाइगर रिजर्व बनेगा? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश का पांचवा टाइगर रिजर्व बनने वाला है सोहेलवा वन्यजीव अभ्यारण्य। यह वन्यजीव अभ्यारण्य चार सौ बावन वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है और यह श्रावस्ती, बलरामपुर और गोंडा जिलों में फैला है। उन्नीस सौ अंठानबे में इसे वन्यजीव अभ्यारण्य घोषित किया गया था और यह वन्यजीव अभ्यारण्य भारत और नेपाल की सीमा पर है। भारत के किस पड़ोसी देश ने अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की सदस्यता के लिए रूपरेखा समझौते को मंजूरी दी है? आंसर हो जाएगा नेपाल। यानी नेपाल भी अब अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला है। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की अगर हम बात करें तो इसकी स्थापना 2015 में भारत और फ्रांस के द्वारा की गई थी। वर्तमान में इसके सदस्यों की संख्या 120 से ज्यादा है। इसके डायरेक्टर हैं अजय माथुर और इसका मुख्यालय है गुरुग्राम, हरियाणा में। नौसेना की पहली महिला हेलीकॉप्टर पायलट कौन बनी है? आंसर हो जाएगा अनामिका बी राजीव। तो अनामिका बी राजीव नौसेना की पहली हेलीकॉप्टर पायलट बनी है। नौसेना की स्थापना 1612 में की गई थी। नौसेना दिवस 4 दिसंबर को मनाया जाता है। नौसेना के वर्तमान में प्रमुख हैं दिनेश कुमार त्रिपाठी।
विश्व बाल श्रम निषेध दिवस हर साल कब मनाया जाता है? आंसर हो जाएगा 12 जून को। तो हर साल 12 जून को विश्व बाल श्रम निषेध दिवस मनाया जाता है और यह दिवस किसके द्वारा मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के द्वारा। 2024 की इसकी थीम है let's act on our commitments and child labour. Chandrababu Naidu किस राज्य के मुख्यमंत्री बने हैं? तो आंध्र प्रदेश के नए मुख्यमंत्री बने हैं चंद्रबाबू नायडू। चौथी बार चंद्रबाबू नायडू आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री बने हैं। पहली बार वो उन्नीस सौ पंचानवे में आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री बने हैं। और आपको याद रखना है कि चंद्रबाबू नायडू की पार्टी का क्या नाम है? तेलुगु देशम पार्टी। आंध्र प्रदेश का गठन 1 नवंबर 1956 को हुआ था। अमरावती इसकी कैपिटल है। राज्यपाल हैं एस अब्दुल नजीर। विधानसभा की 175, राज्यसभा की 11, लोकसभा की 25 सीटें हैं। नॉर्वे शतरंज 2024 टूर्नामेंट किसने जीता है? आंसर हो जाएगा मैग्नस कार्लसन ने। तो नॉर्वे देश के मैग्नस कार्लसन ने अभी हाल ही में नॉर्वे शतरंज 2024 टूर्नामेंट को अपने नाम किया है। और महिला वर्ग में चाइना की जू वेनजुन ने यह खिताब अपने नाम किया है। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, साउलोस क्लॉस चिल्मा किस देश के उपराष्ट्रपति थे जिनका प्लेन क्रैश हो जाने से निधन हो गया है? आंसर हो जाएगा मलावी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी राज्य सरकार एक विशेष प्रवासी भारतीय सेल स्थापित करेगी? आंसर हो जाएगा हरियाणा सरकार। तो हरियाणा सरकार के द्वारा एक एनआरआई सेल की स्थापना की जाएगी जिसका उद्देश्य है प्रवासी भारतीयों की समस्याओं को सुलझाना। ओडिशा के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो मोहन चरण माझी ओडिशा के नए मुख्यमंत्री बने हैं। इससे पहले नवीन पटनायक ओडिशा के मुख्यमंत्री हुआ करते थे, लेकिन अब बीजेपी के मोहन चरण माझी ओडिशा के नए मुख्यमंत्री बने हैं। ओडिशा का गठन 1 अप्रैल 1936 को हुआ था। भुवनेश्वर इसकी राजधानी है। राज्यपाल हैं रघुवर दास। विधानसभा की एक राज्यसभा की 10, लोकसभा की 21 सीटें हैं। ओडिशा राज्य में दो नेशनल पार्क हैं, सिमलीपाल नेशनल पार्क और भितरकनिका नेशनल पार्क। भारतीय सेना के नए प्रमुख कौन बने हैं? तो उपेंद्र द्विवेदी अभी हाल ही में भारतीय सेना के प्रमुख बने हैं और वह भारतीय सेना के तीसवें प्रमुख बनाए गए हैं। उन्होंने मनोज पांडे का स्थान लिया है। भारतीय सेना की स्थापना 26 जनवरी 1950 को हुई थी वर्तमान स्वरूप में और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। सेना दिवस मनाया जाता है 15 जनवरी को। 2025 में पुरुष जूनियर हॉकी विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? आंसर हो जाएगा भारत। तो भारत में 2025 में पुरुष जूनियर हॉकी विश्व कप का आयोजन किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संत तिरुमंगई अलवर की मूर्ति को किस देश से वापस लाया जाएगा? आंसर हो जाएगा ब्रिटेन। तो ब्रिटेन की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में 500 साल पुरानी कांसे की एक मूर्ति रखी गई है जो संत तिरुमंगई अलवर की मूर्ति है, तो इसे अब ब्रिटेन से भारत वापस लाया जाएगा।
समुद्री अभ्यास जिमेक्स 24 भारत और किस देश के बीच शुरू हुआ है? आंसर हो जाएगा इसका जापान। तो जिमेक्स अभ्यास भारत और जापान के बीच शुरू हुआ है। 2024 में इसका आठवां संस्करण आयोजित किया जा रहा है। इसकी शुरुआत 2012 में की गई थी। 2024 में जिमेक्स अभ्यास का आयोजन जापान के योकोसुका में आयोजित किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संस्था ने घोषणा की है कि भारतीय विश्वविद्यालय में अब दो बार प्रवेश दिया जाएगा? आंसर हो जाएगा विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूजीसी ने अभी हाल ही में ये घोषणा की है कि अब विश्वविद्यालयों में एक वर्ष में दो बार एडमिशन दिया जाएगा। बात करें अगर हम यूजीसी की तो 28 दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है। वर्तमान में अध्यक्ष हैं एम जगदीश कुमार। तो यह उच्च शिक्षा विभाग के अंतर्गत काम करता है। इसका काम होता है विश्वविद्यालयों को मान्यता प्रदान करना। संयुक्त राष्ट्र ने किस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय क्वांटम और प्रौद्योगिकी वर्ष घोषित किया है? आंसर हो जाएगा 2025 को। फिक्की की महानिदेशक कौन नियुक्त की गई हैं? तो अभी हाल ही में ज्योति विज को फिक्की का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। फिक्की की अगर हम बात करें तो इसे Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry बोला जाता है। यह एक गैर सरकारी व्यापारिक संघ है। इसकी स्थापना 1927 में की गई थी और भारत की सबसे बड़ी और सबसे पुरानी व्यापारिक संस्था है कौन? फिक्की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है जहां चीतों को स्थानांतरित किया जाएगा? आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले में स्थित है गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य। तो यहाँ पर भी अब चीतों को स्थानांतरित किया जाएगा। इससे पहले मध्य प्रदेश के कुनो नेशनल पार्क में चीते थे, तो अब गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य में भी चीतों को स्थानांतरित किया जाएगा। मिक्स मार्शल आर्ट्स यानी एमएमए में शामिल होने वाले पहले भारतीय पुरुष फाइटर कौन बने हैं? उनका नाम है संग्राम सिंह। यानी कि संग्राम सिंह अब मिक्स मार्शल आर्ट्स की प्रतियोगिताओं में भी शामिल हो सकेंगे। यूक्रेन शांति सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो स्विट्जरलैंड में यूक्रेन शांति सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा। आप सभी को पता है कि रूस और यूक्रेन के बीच जंग चल रही है, तो इस जंग के 28 महीने हो गए हैं। तो अब शांति की स्थापना करने के लिए स्विट्जरलैंड में यूक्रेन शांति सम्मेलन आयोजित किया जाएगा 15 और 16 जून को। तो इसमें 90 देशों के प्रतिनिधि शामिल होंगे और रूस इसमें शामिल नहीं होगा, उसने मना कर दिया है इस सम्मेलन में शामिल होने से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पचासवां जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 किस देश में आयोजित हुआ है? आंसर हो जाएगा इटली। तो 13 से 15 जून 2024 तक पचासवां जी सेवन शिखर सम्मेलन इटली के फसानो शहर में आयोजित किया गया है। इसमें Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK और यूएसए और यूरोपीय यूनियन ने हिस्सा लिया है। भारत को इसमें अतिथि देश के रूप में बुलाया गया था, तो पीएम मोदी जी इसमें शामिल हुए थे। 2023 में जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन जापान में हुआ था।
जी सेवन की बात करें तो इसे ग्रुप ऑफ सेवन बोलते हैं, यानी यह एक सात देशों का समूह है और इसकी स्थापना 1975 में की गई थी। तो विश्व की जो सात सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाएं हैं उनका एक समूह है जी सेवन। इसमें America, Canada, Britain, France, Germany, Italy और जापान शामिल हैं। पीएम श्री पर्यटन हवाई सेवा का शुभारंभ किस राज्य में किया गया है? आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश में। तो मध्य प्रदेश में अभी पीएम श्री पर्यटन हवाई सेवा का शुभारंभ किया गया है। तो मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं डॉक्टर मोहन यादव। तो उन्होंने पर्यटन स्थलों की कनेक्टिविटी को बेहतर बनाने के लिए पीएम श्री पर्यटन हवाई सेवा का शुभारंभ किया है और इसकी शुरुआत राजा भोज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से की गई है जो कि भोपाल में है। तो पहली उड़ान भोपाल से जबलपुर तक के लिए भरी गई है। पेमा खांडू किस राज्य के तीसरी बार चीफ मिनिस्टर बने हैं? आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। तो अरुणाचल प्रदेश के लगातार तीसरी बार मुख्यमंत्री कौन बने हैं? पेमा खांडू। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश के डिप्टी सीएम बने हैं चाउना मी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक लैंगिक अंतर सूचकांक 2024 में भारत की रैंक क्या है? यानी कि ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2024 में भारत की रैंक क्या है? आंसर हो जाएगा 129। तो विश्व आर्थिक मंच यानी डब्ल्यू ई एफ के द्वारा अभी हाल ही में वैश्विक लैंगिक अंतर सूचकांक 2024 को जारी किया गया है। भारत एक सौ उनतीसवें और आइसलैंड पहले स्थान पर है और इस सूचकांक में 146 देशों को शामिल किया गया था। संयुक्त राष्ट्र के अनुसार 2023 से मई 2024 तक कितने लोग विस्थापित हुए हैं? आंसर हो जाएगा 120 मिलियन। अगला क्वेश्चन है, खीर भवानी मेला किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में आयोजित किया गया है? आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर में। तो जम्मू कश्मीर में अभी हाल ही में खीर भवानी मेला आयोजित किया गया है। तो जो कश्मीरी पंडित हैं उनके द्वारा खीर भवानी मेले का आयोजन किया गया है। उत्तराखंड के जोशी मठ का नया नाम क्या हो गया है? तो जोशी मठ का नया नाम हो गया है ज्योतिर्मठ। इस बात को आप याद रखिएगा। इसके अलावा नैनीताल जिले की कोसिया कुटोली तहसील का नाम श्री कैंची धाम कर दिया गया है। किस अंतरिक्ष एजेंसी ने मंगल ग्रह पर बर्फ की खोज की है? आंसर हो जाएगा ई एस ए यानी यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा अभी हाल ही में मंगल ग्रह पर बर्फ की खोज की गई है। विश्व रक्तदाता दिवस कब मनाया जाता है? यानी ब्लड डोनर डे कब मनाया जाता है या वर्ल्ड ब्लड डोनर डे कब मनाया जाता है? आंसर हो जाएगा 14 जून को। 2024 की थीम याद रखिएगा, 20 years of celebrating giving thank you blood donors. तीसरी बार भारत का राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाएगा अजीत डोभाल। तो अजीत डोभाल को तीसरी बार भारत का राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है। उनकी पहली बार नियुक्ति की गई थी सन 2014। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक शांति सूचकांक 2024 में भारत की रैंक क्या है? आंसर हो जाएगा 116। तो अभी हाल ही में वैश्विक शांति सूचकांक 2024 को जारी किया गया है। इसमें भारत 116वें स्थान पर है एक सौ तिरसठ देशों में।
और अमेरिका की रैंक आपको याद रखनी है 132वीं है। और अगर हम टॉप कंट्री की बात करें तो पहले स्थान पर आइसलैंड, दूसरे स्थान पर आयरलैंड, तीसरे स्थान पर ऑस्ट्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री मन्नुईर काथू मन्नुईर कापोम योजना किस राज्य में शुरू की गई है? तो यह योजना तमिलनाडु में शुरू की गई है और इस योजना का प्रमुख उद्देश्य है मृदा स्वास्थ्य में सुधार करना। इस योजना का शुभारंभ तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन के द्वारा किया गया है। भारतीय सेना को किस ड्रोन की पहली खेप प्राप्त हुई है? तो नागास्त्र फर्स्ट नामक ड्रोन अभी हाल ही में भारतीय सेना को प्राप्त हुआ है। और दोस्तों यह एक आत्मघाती ड्रोन है और इसकी रेंज 30 किलोमीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निजुत मोइना योजना किस राज्य में शुरू की गई है? आंसर हो जाएगा असम में। तो असम सरकार के द्वारा अभी हाल ही में निजुत मोइना योजना शुरू की गई है। इस योजना का प्रमुख उद्देश्य है बाल विवाह को रोकना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया में नाइट्रस ऑक्साइड का दूसरा सबसे बड़ा उत्सर्जक कौन बना है? आंसर हो जाएगा भारत। तो दुनिया में दूसरे नंबर पर है नाइट्रोजन के उत्सर्जन में भारत, पहले नंबर पर है चाइना, दूसरे पर भारत, तीसरे पर अमेरिका, चौथे पर ब्राजील और पांचवें नंबर पर रूस है। ICC player of the month मई 2024 किसे चुना गया है? तो गुडाकेश मोती को ICC player of the month 2024 चुना गया है मई माह के लिए। इसके अलावा महिला वर्ग में श्रीलंका की चमारी अथापत्तू को प्लेयर ऑफ द मंथ चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना ने missile less ammunition barge L S A M thirteen या यार्ड 81 को कमीशन किया है, इसको किस कंपनी ने बनाया है? तो इसको Secon engineering projects limited company ने बनाया है। तो यह एक बार्ज है जिसका नाम है L S A M thirteen. Barge क्या होता है? तो यह एक समतल नाव होती है जिसका काम होता है सामान को पानी में एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना। अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने मंगल ग्रह पर खोजे गए गड्ढों का नाम किसके नाम पर रखा है? आंसर हो जाएगा देवेंद्र लाल के नाम पर। तो दोस्तों भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला के पूर्व निदेशक हैं प्रोफेसर देवेंद्र लाल, तो उनके नाम पर अभी हाल ही में मंगल ग्रह पर एक गड्ढे का नाम यानी एक क्रेटर का नाम रखा गया है और इस क्रेटर का नाम रखा गया है लाल क्रेटर। घुड़सवारी में ग्रैंड प्रिक्स इवेंट जीतने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? तो उनका नाम है श्रुति बोरा। तो भारतीय घुड़सवार हैं श्रुति बोरा, तो उन्होंने अभी हाल ही में 3 स्टार ग्रैंड प्रिक्स इवेंट अपने नाम किया है। पंडित राजीव तारानाथ का निधन हो गया है, वह किस वाद्य यंत्र से संबंधित थे? आंसर हो जाएगा सरोद। तो सरोद से संबंध रखने वाले पंडित राजीव तारानाथ का अभी हाल ही में निधन हो गया है। उन्हें 2019 में पद्मश्री और सन 2000 में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और उनका संबंध बेंगलुरु से रहा है। अब आपके लिए एक क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। क्वेश्चन है आपके लिए, लगातार तीसरी बार भारत के प्राइम मिनिस्टर कौन बने हैं?
जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। इसके अलावा आप हमारे व्हाट्सएप चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Studykar के ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ऐप पर आपको paid course, e book, test series, PDF, daily quiz ये सभी मिल जाएगा। Monthly current affairs, yearly current affairs, six month के current affairs की ई बुक आपको ऐप पर मिल जाएगी। तो इन सभी को प्राप्त करने के लिए ऐप को जरूर डाउनलोड करें।